चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया है, दोस्तों हमारे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको जागिश्वर धाम के बारे में बताएंगे जागिशुर धाम वो धाम है जहां भगवान शिव का लिंग गिरा था और जहां भगवान शिव की लिंग के रूप में पूजा की जाती है इस पौराडी कथा का विस्तार इस पकार से बताया गया है दोस्तों दश प्रजापती के यग्ग में जब माता सती के आत्म दहा से दुखी होकर भगवान शिव ने यग की भस्म लपेट कर दारुक वन में चले गए थे तो लंबे समय तक वह वहाँ पर तप कर रहे थे इसलिए ये जगह शिव की तपसली के रूप में भी जानी जाती है इनी जंगलों में वशिष्ट आदी सब्त आरा रिशी अपनी पत्नियों सहित कुटिया बना कर तप करते थे एक बार भगवान शिव दिगंबर अवस्था में ध्यान में लीन थे उस दोरान एक दिन सब्त रिशी की पत्निया जंगल में कंथ, मूल, फल, आदी के लिए गही थी तो उनकी नजर दिगंबर शिव जी पर पड़ती है भगवान शिव के सुगटित सरीर को देखकर रिश्यों की पत्निया वहीं पर मूर्चित होकर गिर जाती है शंकर भगवान अपनी तपस्या में लीन थे, उनका उनकी उपर कोई ध्यान नहीं दिया फिर रिश्यों की पत्निया काम सरूप में अंदी होकर वहीं मूर्चित होकर गिर जाती है जब वो पूरी रात कुटिया में नहीं आती है तो रिशी गड़ सुबह होकर उन्हें डूनने के लिए निकल पड़ते है तब सब्त रिशी ने देखा कि शिव समाधी में लीन है और उनकी पत्निया मूर्चित होकर गिरी हुई है तो उन्हें लगा कि भगवान शिव ने उनकी पत्नियों के साथ अवश्य ही वेवाविचार किया है और इस आकनसंगा में वे भगवान शंकर को शाब दे बैठते हैं और बोले कि तुमने हमारी पत्नियों के साथ दुरुवेवार किया है अता तुम्हारा लिंग तुरंट तुम्हारे शरीज से अलग होकर गिर जाए भगवान शिव ने आखें खोली और बोले कि आप लोगों ने मुझे संदे जनक परिस्तिती में देखकर अज्यानता के कारण ऐसा किया है इसलिए मैं इस श्राप का विरोध नहीं करूँगा मेरा लिंग अपने आप गिर कर इस स्थान पर इस्थापित हो जाएगा और तुम सभी सब्त रिसी भी आकास में तारों के साथ अनंत काल तक लटके रहोगे लिंग के शिव से अलग होने से ही पूरे संसार में कोहराम मचने लगता है ब्रह्मदेव ने संसार को प्रकोब से बचाने के लिए रिशियों को कहा कि आप मा पार्वती की उपासना कर रहे है ब्रह्मदेव जानते थे कि शिव के इस तेज को पार्वती देवी ही धारण कर सकती है रिशियों ने मा पार्वती की उपासना की पार्वती देवी ने यौनी रूप में प्रकट होकर शिव जी के लिंग को धारण किया इस प्रकार यह शिवलिंग की स्थापना हो गई पौराडिक माननताओं के अंसार सबसे पहले शिवलिंग का पूजन जागिश्वर धाम से ही प्रारम हुआ मान सरोबर की यात्रा पर जाने से पहले दोस्तों लोग इस धाम की पूजा अर्चना करके ही आगे बढ़ते हैं यहां करीब दोसों से भी जादा मंदिर हैं जागिश्वर धाम अलमोडा से 29 किलो मीटर दूफ देवदार के घने जंगलों के बीच बसा हुआ है इस धाम का प्राचीन काल से ही बहुत महत्तो है यहां भगवान शिव जागरत रूप में विराजमान है यहां पहला मंदिर ऐसा है जहां लिंक के रूप में भगवान शिव की पूजा की जाती है यहां मंदिर पर इसर में ही एक प्राचीन देवदार का विरच है जो की नीचे से एक और उपर से दो शाखाओं वाला है मानिताओं के अनुसार देवी पारवती और भगवान शिवकार दर्शन लोग इस रच में ही करते हैं तो दोस्तों आप लोगों को जब भी मौका मिलें आप एक बड़ अवश्च जाएं और जागेश और धाम में शिवलिंग के रूप में शिवजी की पूजा अर्चना जरूर करें तो दोस्तों मेरी इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए मैं इसी तरह आपको आगे भी और भी कहानिया सुनाती रहूँ जै माता दी